नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो यूके ट्रिपल एस ने जारी की है वैकेंसी सचिवालय सुरक्षा कर्मी की, जिसमें कि आप अगर 10th पास हैं तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के दिन में 5 फरवरी 2021 को इसका नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। तो इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे इस नोटिफिकेशन के बारे में, सारे डाउट आपके क्लियर करेंगे, जो भी आपको डाउट है इस नोटिफिकेशन के बारे में। तो एक बहुत अच्छा मौका है उन अभ्यर्थियों के लिए जिनको इंतजार रहता है इस टाइप की वैकेंसीज का, जो कि हो सिर्फ 10th पास, ठीक है। और काफ़ी अच्छा इसमें वेतनमान भी है, लगभग 25,000 तक इसकी सैलरी है, जो कि है फॉरेस्ट गार्ड की सैलरी के बराबर, और काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है सुरक्षा कर्मी की सचिवालय में, ठीक है। तो इसके बारे में जानते हैं। देखिए, 5 फरवरी 2021 को इसका नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। 10 फरवरी 2021 से इसके आवेदन शुरू होंगे और 26 मार्च 2021 इसकी अंतिम तिथि रहेगी, ठीक है। और इसका जो एग्जाम रहेगा टेंटेटिव वो रहेगा जुलाई 2021। आगे बात करें तो इसको फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको पहले करना पड़ेगा ओटीआर, और 10 तारीख को इसके फॉर्म फिलअप की वीडियो हम आपके लिए लेके आएंगे अपने चैनल पर, तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और 10 तारीख को इसका वीडियो आपको मिल जाएगा, कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस उसमें हम बताएंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे बात करें तो इसका पेपर जो होगा ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड, किसी भी मोड में हो सकता है, इसमें यहाँ पर कोई कंफर्मेशन नहीं है। और इसका एग्जामिनेशन के बारे में आपको ईमेल मैसेज के थ्रू आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं इसमें, तो ये है पोस्ट हैं, 33 पोस्ट हैं टोटल, ठीक है। पोस्टें ज़्यादा है नहीं, लेकिन फिर भी बहुत हैं, अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो एक ही पोस्ट काफ़ी आप, आपके लिए, ठीक है। तो इसमें टोटल पोस्ट हैं 33, जिसमें कि अनुसूचित जाति के लिए हैं 3 पोस्ट हैं, एससी के लिए 3 पोस्ट हैं, एसटी के लिए हैं 2 पोस्ट हैं, और ओबीसी के लिए दो तीन पोस्ट हैं, और हैं ईडब्ल्यूएस के लिए 3 पोस्ट हैं। जनरल की बात करें तो जनरल के लिए हैं 22 पोस्ट हैं, ठीक है। तो टोटल मिला के होते हैं 33 पोस्ट हैं। और देखिए यहाँ पर वेतन, देखिए इसका वेतन बहुत काफ़ी अच्छा वेतनमान है, लेवल 3 की पोस्ट है। और एज लिमिट की बात करें तो 18 से 25 वर्ष है। और अनिवार्य अर्हता इसमें हाई स्कूल, ठीक है। यहाँ पर लिखा है माध्यमिक शिक्षा परिषद uttarakhand की हाई स्कूल परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है। तो आपको सिर्फ इसमें हाई स्कूल मांगा गया है, 10th पास अगर आप हैं तो इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। बशर्ते आपकी एज लिमिट इसके अंदर आनी चाहिए, इसका क्राइटेरिया आपका होना चाहिए 18 से 35 के बीच में। अगर आप 36 साल के हैं तो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, अगर आप 17 साल के हैं तो भी इस फॉर्म को आप नहीं भर सकते हैं। और फिजिकल मेजरमेंट में होगा, अगर आप पुरुष हैं तो आपकी हाइट होनी चाहिए 165 सेंटीमीटर, अगर आप महिला हैं तो 152 आपकी हाइट होनी चाहिए। जो है ये जो है सामान्य और अन्य वर्ग के लिए है, ठीक है। और अनुसूचित जाति के लिए जो है एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए है 147 सेंटीमीटर। और पर्वतीय क्षेत्र जिनके पास हिल है वो 160 सेंटीमीटर और 147 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। और आगे ये देखिए सीने की माप, ये केवल है पुरुष अभ्यर्थियों के लिए, बिना फुलाए होनी चाहिए 78.8 सेंटीमीटर और फुलाने पर न्यूनतम होनी चाहिए 83.8 सेंटीमीटर, मतलब कि आपको 5 सेंटीमीटर है फुलाना।
आगे बात करें तो वेट की बात करें तो वेट केवल महिलाओं के लिए है, 45 केजी आपका वेट न्यूनतम होना चाहिए, ठीक है, महिलाओं के लिए। और इसके बात करें इसका एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा, तो एग्जाम पैटर्न इसका रहेगा 100 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा, जिसमें आपसे सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन आपसे पूछा जाएगा, जो कि हाई स्कूल लेवल के क्वेश्चन इसमें होंगे, ठीक है। और इसका सिलेबस की बात करूँ तो सिलेबस का अपलोड कर देगा यूके ट्रिपल सी जल्दी अपनी वेबसाइट पे, तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको अपडेट कराते रहेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखित परीक्षा में जो है सामान्य और ओबीसी जो अभ्यर्थी हैं उनको 45% अंक लाना और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को 35% अंक लाना अनिवार्य है, ठीक है, इतना तो आपको लाना ही लाना है। और भैया इसमें होगी नेगेटिव मार्किंग, ठीक है, तो वन बाई फोर की इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी। और अगर ऑफलाइन पेपर होता है तो ओएमआर सीट में होगा, ठीक है, ये तो पूरा इंस्ट्रक्शन आपको पता ही है। आगे बढ़ते हैं, आगे है एज लिमिट हमने पढ़ लिया है, तो लेकिन एज लिमिट काउंट कहाँ से होगी ये देख लीजिए। तो आयु की गणना की जाएगी 1 जुलाई 2020 से, ठीक है, 1 जुलाई 2020 से आयु की गणना की जाएगी। अगर आपकी 1 जुलाई 2020 को आपकी एज हो जाती है 18 वर्ष, तो आप इस फॉर्म को जो है फिल कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपकी एज 1 जुलाई 2020 को हो जाती है, 35 वर्ष क्रॉस कर जाती है, तो इस फॉर्म को आप फिल नहीं कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करें इसकी फीस शुल्क की बात करें तो फीस होगा इसमें सामान्य और जो ओबीसी छात्र हैं उनकी होगी फीस तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये, बाकी एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस की होगी डेढ़ सौ रुपये फीस, ठीक है, वही सेम है जो यूके ट्रिपल एस सी में रहता है फीस लिमिट का। और 10 तारीख से फ्रेंड्स इसके फॉर्म हो जाएंगे स्टार्ट, वीडियो आपको मिल जाएगी 10 तारीख को। और टोटल Post है इसमें 33, ठीक है, सचिवालय सुरक्षा कर्मी की Post है, काफ़ी अच्छी Post है। 10th पास अगर आप हैं तो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और वेतनमान जो है सैलरी इसमें जो है काफ़ी अच्छी है, ठीक है, तो इस फॉर्म को आप जरूर फिल करें, ठीक है। और नोटिफिकेशन का पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या आप हमारे Telegram ग्रुप से भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो ये था इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.